Hello everyone, welcome to my channel online GS by Diwakar. इस वीडियो में हम लोग पॉपुलेशन ज्योग्राफी का प्रैक्टिस सेट नंबर टू देखेंगे और ये आपका UPHESC का जो बैच है उसी से रिलेटेड ये प्रैक्टिस सेट कराया जा रहा है। तो यदि आप उस बैच से जुड़ना चाहते हैं तो इस नंबर पे आप व्हाट्सअप कर सकते हैं, जहां आपको कंप्लीट डिटेल मिल जाएगा। ठीक, और यहाँ पे देखिए TGT, PGT, फर्स्ट ग्रेड और नेट जेआरएफ का भी बैच चल रहा है। तो यदि आप अभी देखिए आपका सितंबर में एग्ज़ाम होने वाला नेट का जो टाल दिया गया है, तो सितंबर, दिसंबर और जो आपका अगला जून 2023, उस तीनों कोर्स के लिए आपका यहाँ पे बैच स्टार्ट हुआ है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, यहाँ पे आपका ज़्यादा समय न लेंगे। और यहाँ से हम लोग पहला प्रश्न देखते हैं। दिया है कि शुद्ध नेट यानी कि नेट या शुद्ध जनसंख्या परिवर्तन किसके द्वारा निर्धारित होता है। विकल्प है आपके पास मरता यानी कि मॉर्टेलिटी, प्रवास यानी माइग्रेशन, प्रजननता यानी फर्टिलिटी, और डी दिया है ए और सी दोनों। तो यहाँ पे देखिए यदि आपको शुद्ध जनसंख्या निकालना होगा यानी शुद्ध जनसंख्या परिवर्तन, अब यहाँ पे देखिए इसका निर्धारण पूछ रहा है कि किसके द्वारा होता है, मर्त्यता, प्रजननता, प्रवास और इन दोनों यानी ए और सी यानी कि मर्त्यता और प्रवास दोनों। तो इसमें जो आपका राइट विकल्प होगा वो आपका ए और सी दोनों होगा। ठीक, यानी जो मॉर्टेलिटी है, मर्त्यता है और आपका प्रजननता है, ये दोनों मिलके शुद्ध जनसंख्या परिवर्तन का निर्धारण करते हैं। हालांकि आप ये जानते हैं कि जब शुद्ध जनसंख्या निकाली जाती, किसी स्थान का शुद्ध जनसंख्या निकाला जाता तो वहाँ पे प्रवास को भी ऐड किया जाता है, लेकिन यहाँ पे देखिए विकल्प के अनुसार हम लोगों को लगाना है। तो यदि आपका यहाँ पे दिया होता सभी, ए और सी की जगह था सभी, तो आप यहाँ पे सभी कर सकते थे, यानी डी विकल्प आपका यहाँ पे सही हो सकता था। लेकिन यहाँ पे देखिए ज़्यादा सही जो आपका है कि जनसंख्या परिवर्तन में या शुद्ध जनसंख्या परिवर्तन किसके द्वारा निर्धारित होता है, तो मॉर्टेलिटी और फर्टिलिटी में, ठीक, इसी के द्वारा इसका निर्धारण होता है। यदि प्रजननता की जगह जन्म दर होता तब यहाँ पे जन्म दर, मर्तता और प्रवास तीनों सही हो जाते, ठीक। तो यहाँ पे इस तरह के जो प्रश्न आपसे देखिए ये आपका यूजीसी नेट में पूछा गया प्रश्न है और ऑफिशियल आंसर की से हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं। ठीक, तो एक दो प्रश्न ऐसे आपको यहाँ पे दिए गए हैं जो प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं। तो इसी तरह से जैसे आपका प्रैक्टिस सेट जो कराया जाएगा पॉपुलेशन ज्योग्राफी का या जो टेस्ट सीरीज चलाई जाएंगी तो उसमें भी अलग से आपको पी वाई क्यू कराए भी जाएंगे। ठीक, तो इसमें राइट आंसर ए और सी हो जाएगा। और ए और सी की जगह डी में यदि सभी विकल्प होता तो आप सभी करते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं प्रवास का भी योगदान होता है। जैसे मान लीजिए किसी स्थान की आपको शुद्ध जनसंख्या निकालनी है तो यहाँ पे उस ईयर्स में यानी कि उस वर्ष कितने लोग मरे हैं, कितने लोग जन्म लिए हैं और कितने लोग यहाँ से अन्य देशों को प्रवास कर गए हैं। ठीक, तो ये क्या होगा, इन सबको ये आपका मॉर्टेलिटी और प्रवास, ये दोनों जोड़ के आप जन्म दर से घटा देंगे या वर्तमान वहाँ स्थिति की जो पॉपुलेशन होगी उससे घटा देंगे तो ये आपका क्या पता चल जाएगा, वहाँ की जो शुद्ध जनसंख्या है। ठीक, दूसरा देखिए प्रश्न यहाँ पे दिया है, सामान्य पद और परिभाषा दिया है, अशोधित जन्म दर दिया है, सामान्य प्रजनन दर है, जनसंख्या की नैसर्गिक जनसंख्या की नैसर्गिक स्थिति है और मृत्यु दर है। ठीक, तो यहाँ पे आपके पास जो दिया गया है ये चारों में देखिए अशोधित जन्म दर क्या होता है। अशोधित जन्म दर में आप जानते हैं कि इसमें जन्म की कुल संख्या और उस वर्ष यानी कि कुल जनसंख्या जो है इनका अनुपात जो है अशोधित जन्म दर के अंतर्गत शामिल किया जाता है। सामान्य प्रजनन दर में क्या होता है, तो सामान्य प्रजनन दर में प्रजनन आयु में जन्म की संख्या और स्त्रियों की संख्या के बीच जो अनुपात है। ठीक, तो ये सामान्य प्रजनन दर हो जाता है। तीसरा हो जाएगा नैसर्गिक जनसंख्या की नैसर्गिक वृद्धि, ये आपका हो जाता है कि प्रति एक हज़ार जनसंख्या में मृत्यु से अधिक जो जन्म है वही आपका पॉपुलेशन वहाँ की कही जाएगी। और जो आपकी मृत्यु दर है ये प्रति हज़ार पे जो मृत्युओं की संख्या होती है वही आपका मृत्यु दर कहा जाता है। यानी ए का फोर है, बी का थ्री है, तो यहाँ पे A four B three C one, right answer आपका हो जाएगा ए। ठीक, अगला देखिए प्राकृतिक जनसंख्या वृद्धि में कौन कौन शामिल किया जाता है, जन्म है, मृत्यु है, जन्म दर और मृत्यु दर दोनों है, प्रवसन है। तो किसे इसमें शामिल किया जाएगा, तो जो नेचुरल ग्रोथ रेट होता है पॉपुलेशन की, उसमें जन्म दर और मृत्यु दर का अंतर जो होता है वही आपका प्राकृतिक जनसंख्या वृद्धि होती है। अगला देखिए चीन में परिवार रजिस्टर को क्या कहा जाता है। चीन में जो परिवार रजिस्टर होता है उसे क्या कहा जाता है, कोसेकी, हुकियू, युमितावा या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए जो चीन में परिवार रजिस्टर बनाया जाता है उसे हुकोयू कहते हैं। और जो कोसेकी है, कोसेकी ये आपका जापान में जो परिवार रजिस्टर होता है ये कोसेकी इसे कहा जाता है। ये देखिए आपका प्रीवियस ईयर में एक बार पूछा गया था। ठीक, उसके बाद देखिए यहाँ पे हमने कथन और कारण, देखिए पहला जो टेस्ट था उसमें आपका बहुत ज़्यादा हाई लेवल का टेस्ट वो नहीं था। इसमें देखिए इसमें स्तर को हम लोगों ने क्या किया है, मीडियम से लेके इसमें हाई लेवल पे प्रश्नों के स्तर को रखा गया। अब देखिए कथन और कारण वाले ज़्यादातर प्रश्न आप लोगों के गलत होते हैं। कारण क्या होता है गलत होने का, यहाँ समझिएगा। हम लोग क्या करते हैं कि कथन को कारण से पुष्टि करते हैं, जबकि कारण को कथन से पुष्ट किया जाता है। तो यहाँ पे आपका जो कारण दिया गया, हाँ इस कारण से उसमें आप क्यों लगा देंगे या क्योंकि लगा के फिर आप कथन को पढ़िए। अगर वो कारण को सेटिस्फाई करता है क्योंकि लगाने पे, तो ये मान के चलिए कि वो आपका कथन भी सही है, कारण सही व्याख्या भी कर रहा है। जब कभी दोनों सही हों लेकिन ये सही व्याख्या नहीं कर रहा है, उसका भी विकल्प मौजूद होता है। ठीक, तो पहला यहाँ पे देखिए आपका जो दिया गया है, इसमें है कि विश्व के अधिकांश विकासशील देशों की जनसंख्या में लगातार वृद्धि हो रही है। विश्व के अधिकांश विकासशील देशों में जनसंख्या में, विकासशील देशों की जो पॉपुलेशन है उसमें लगातार ग्रोथ देखी जा रही है, तो ये बात सही है। कारण क्या दे रहा है कि विकासशील देशों में घटती हुई जन्म दर व उच्च मृत्यु दर दर्ज की गई। अब देखिए कि यहाँ पे आपका कारण क्या कह रहा है, एक तरफ कह रहा है कथन में कि विकासशील जो देश हैं जैसे भारत हो गया और आपके बांग्लादेश हो गए या पाकिस्तान हो गया, अफगानिस्तान हो गया, ये सभी जो ये क्या कर रहे हैं कि इसमें जो पॉपुलेशन ग्रोथ है वो ज़्यादा है, <clears throat> ठीक, लगातार बढ़ रही है। अब ये कारण कह रहा है कि नहीं, विकासशील देशों में घटती हुई जन्म दर और उच्च मृत्यु दर, यदि जन्म दर घटेगी और जो आपका डेथ रेट है वो हाई रहेगा तो पॉपुलेशन ग्रो कर ही नहीं पाएगा, ठीक, तो इसलिए ये आपका गलत हो जाएगा, ये सही हो जाएगा। ये आपका यानी कथन सही है, कारण गलत है, तो ये आपका सी विकल्प यहाँ पे सही होता है, यानी कथन एक सही है और आर गलत, आर यानी कि रीजन यानी कि कारण, ठीक। आगे विकल्प भी आपको मिलेंगे। कथन देखिए छठा प्रश्न में दिया है कि विश्व की कुल जनसंख्या, विश्व की जो जनसंख्या है इसका वितरण अत्यधिक असमान है। ये आप जानते हैं कि कहीं पे बहुत ज़्यादा, जैसे आप एशिया के लिए लीजिए इसका पॉपुलेशन ज़्यादा है या यहाँ पे जनघनत्व भी ज़्यादा है, वहीं आप अफ्रीका के लीजिए या यूरोप के लिए लीजिए, यूरोप में एशिया से बहुत कम है, ठीक। तो यानी कि जो जनसंख्या का वितरण है ये ज़्यादा असमान है। कथन दिया है, कारण दे रहा है कि जनसंख्या के असमान वितरण के लिए राजनैतिक पर्यावरण जिम्मेदार होता है, ये भी आपका सही है। अब देखिए यहाँ से सेटिस्फाई कराइए इसको, जनसंख्या के असमान वितरण के लिए राजनैतिक पर्यावरण उत्तरदायी होता है, इसीलिए विश्व की जनसंख्या का वितरण अत्यधिक असमान है। तो ये बात सही है। आप जानते हैं कि राजनैतिक पर्यावरण यानी कि कहीं पे देखिए आपका अच्छी सरकारी सुविधाएँ दी गई हैं, ठीक, वहाँ पे ज़्यादातर वेतन दिया जा रहा है, अच्छी रहन सहन की सुविधा दी गई है, तो ज़्यादातर लोग क्या करेंगे, वहाँ की तरफ आकर्षित होंगे। और ये क्या होता है, राजनीतिक कारणों से ही ज़्यादातर देखा जाता है। हालांकि प्रवास के लिए बहुत कारण उत्तरदायी होते हैं, लेकिन प्रमुख रूप से राजनीतिक होता है। जैसे सरकारें अच्छी हैं, अपने यहाँ के जो मजदूर हैं उनको भी अच्छी सेवाएं उपलब्ध कराती हैं, तो अन्य देशों के जो लोग हैं जो कामगार के रूप में जाते हैं, जैसे आप इंडिया के पॉपुलेशन की मैक्सिमम पॉपुलेशन आपका मिडल ईस्ट में, कहीं कोई सऊदी अरब में, कोई ओमान में, कोई ईरान में, इस तरह से काम कर रहे हैं ज़्यादातर लोग।
ठीक, तो वो किस लिए वहाँ जाते हैं? क्योंकि वहाँ उन्हें ज़्यादा पैसे मिलते हैं। उसके बाद देखिए इसका आपका कथन भी सही है, कारण भी सही है और कारण जो है कथन की सही व्याख्या भी कर रहा है, तो यानी ए आपका इसमें हो जाएगा। और सात नंबर क्वेश्चन देखिए, अमेजन बेसिन में जनघनत्व तो काफ़ी कम है। कथन ये है कि जो अमेजन बेसिन क्षेत्र है वहाँ पे जनघनत्व तो काफ़ी कम है। ये आप जानते हैं कि अमेजन बेसिन में चूँकि विषम जलवायु पाई जाती है, विषम का मतलब ये है कि वहाँ पे उष्णकटिबंधीय क्षेत्रीय जलवायु पाई जाती है और रहने योग्य उतना वो ज़्यादा नहीं रहता है, तो इसलिए आपका अमेजन बेसिन में जनघनत्व तो काफ़ी कम होता है। बहुत दूर दूर वहाँ पे आपको देखने को मिलेगी पॉपुलेशन और बहुत कम रहेगी। अमेजन बेसिन में गर्म और आर्द्र जलवायु पाई जाती है, जिससे वहाँ सघन कोणधारी वन पाए जाते हैं। अब देखिए ये कोणधारी वन जो है ये आपका निम्न अक्षांशों पे नहीं पाए जाएंगे। अमेजन बेसिन कहाँ पे है? निम्न अक्षांशों पे है, तो निम्न अक्षांशों पे कोणधारी वन नहीं पाए जाएंगे। ठीक, तो इसलिए आपका कथन कारण तो गलत है, कथन आपका सही है, तो यहाँ भी आपका सी विकल्प हो जाएगा, यानी ये गलत है, आर आपका सही है, सॉरी ए सही है, आर आपका गलत है। ठीक, उसके बाद देखिए आठ नंबर क्वेश्चन में कि माल्थस ने कहा जनसंख्या में ज्यामिति, जनसंख्या जो है ये ज्यामितीय अनुपात से बढ़ने की प्रवृत्ति रखती है, जबकि जो खाद्य पदार्थ हैं ये गणितीय अनुपात में इनकी वृद्धि होती है। ठीक, तो माल्थस ने ये कहा था, ये बात सही है, क्योंकि ये माना जाता है कि जो पॉपुलेशन है, जैसे पॉपुलेशन आपका इस तरह से बढ़ता है कि एक हो गया, तीन हो गया, तीन के बाद आपका नौ होगा, नौ के बाद सत्ताईस, इस तरह से, जबकि पॉपुलेशन होगा एक के बाद दो, दो के बाद तीन, तीन के बाद चार, इस तरह से, यानी कि सजातीय श्रेणी में या गणितीय अनुपात में बढ़ता है, जबकि पॉपुलेशन आपका एक तीन नौ इस तरह से आपका ये ज्यामितीय अनुपात में बढ़ता है। ठीक, और यहाँ पे ये हुआ कथन। कारण की हम लोग बात करें, कारण में क्या दिया है? कारण कह रहा है कि माल्थस जो है ये आशावादी थे, लेकिन मनुष्य अपनी संख्यात्मक वृद्धि को नियंत्रित कर लिया। तो ऐसा नहीं है, आज भी मनुष्य कितना भी नियंत्रण कर रहा है, लेकिन पॉपुलेशन देखिए ग्रोथ रेट तो भले कम है, लेकिन पॉपुलेशन वृद्धि बढ़ गई है, क्योंकि यहाँ पे मान लीजिए एक लाख लोग हैं, दो परसेंट यदि ग्रोथ रेट है तभी आपका जो है बढ़ोतरी ज़्यादा होगी। यहीं पे यदि प्राचीन समय की हम लोग बात करें तो एक हज़ार पॉपुलेशन है, यहाँ पे दो परसेंट या पाँच परसेंट की ग्रोथ रेट रहेगी तब भी इससे कम ही है जो पॉपुलेशन वृद्धि है। ठीक, तो यहाँ पे जो दिया है कि संख्या मनुष्य अपनी संख्यात्मक वृद्धि को नियंत्रित कर लिया है, तो ऐसा नहीं है। और माल्थस ने जो जनसंख्या बढ़ोतरी में ज्यामितीय अनुपात कहा, ये आपका सही है। उसने ये कहा था कि हर पच्चीस साल के बाद जो पॉपुलेशन है वो क्या होगी, दोगुनी हो जाती है, जबकि खाद्यों जो खाद्य पदार्थ है उसमें इस तरह का ग्रोथ रेट नहीं देखा जाता है। ठीक, तो इसमें भी आपका कौन सा विकल्प हो जाएगा, सी, क्योंकि ए सही है, आर गलत है।
चलिए नौ नंबर देखिए, इसमें दिया है कि महानगरों में वयस्क पुरुष जनसंख्या अधिक वर्चस्व में रहती है, यानी कि महानगरों में जो है पुरुष जनसंख्या का वर्चस्व अधिक होता है। बात सही है, क्योंकि जो ज़्यादातर अन्य जगहों से नगरों की ओर प्रवास करते हैं उसमें मैक्सिमम प्रवासी कौन होता है? पुरुष ही होते हैं। ठीक, कारण देखिए क्या दे रहा है, कारण दे रहा है कि प्रवास आयु तथा लिंग चयनात्मक है। जैसा हमने पहले आपको इन्फॉर्म किया कि ज़्यादातर जो प्रवासी होते हैं क्या होते हैं, वो पुरुष ही होते हैं। तो यही यहाँ पे कह रहा है कि आयु तथा लिंग चयनात्मक है, यानी कि महिलाएं उतना ज़्यादा प्रवास नहीं करती जितना ज़्यादा पुरुष अन्य क्षेत्रों में यानी नगरों में जाके प्रवास करते हैं। तो ये बात सही है। तो यहाँ पे आपका जो प्रवास जो है आयु और लिंग, आयु लिंग चयनात्मक होता है, इसीलिए महानगरों में वयस्क पुरुष जनसंख्या जो है ये अधिक वर्चस्व में रहती है, यानी इनका पॉपुलेशन ज़्यादा होती है। तो इसमें कारण भी सही है, कथन भी सही है और कारण देखिए सही स्पष्टीकरण भी दे रहा है। क्लियर हुआ? तो यहाँ पे विकल्प ए आपका सही हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए विकल्प भी दिया गया है, इस आधार पे विकल्प पे आप लगा सकते हैं। यदि आपने कई बार कथन और कारण वाले प्रश्नों को सॉल्व किया है तो आपको विकल्प की आवश्यकता नहीं होगी, आप डायरेक्ट सॉल्व कर लेंगे। अगला देखिए, प्रवास से संबंधित गतिशीलता संक्रमण सिद्धांत किसने दिया है? क्लार्क हैं, ली हैं, जेलिंस्की हैं, रेवेंस्टीन हैं। ये देखिए बहुत बार प्रश्न पूछा जाता है और ये बहुत पेट क्वेश्चन है पॉपुलेशन ज्योग्राफी का। कोई भी कमीशन हो, हर कमीशन के द्वारा एक दो वर्षों के अंतराल में ये प्रश्न आपसे पूछ ही लिया जाता है। तो ये जेलिंस्की महोदय ने ये मॉडल दिया था, ठीक। किसने दिया था? जेलिंस्की ने दिया था। अगला देखिए, द्वितीय जनसांख्यिकी संक्रमण की अवधारणा किसके द्वारा दी गई? बेंडी है, लेंस लेस थैंग है, क्लार्क है, इनमें से कोई नहीं। तो इसमें देखिए राइट आंसर जो द्वितीय जनसांख्यिकी संक्रमण की जो अवधारणा है बेंडी महोदय ने दिया था। और इसके बाद जो हमारे पास प्रश्न है बारह नंबर में, जननांकी मॉडल किस क्षेत्र के अनुभवों के आधार पर बनाया गया था? ये हमने जब पूरा आपको जननांकी संक्रमण मॉडल पढ़ाया तो उसमें हमने बताया कि किन किन क्षेत्रों के अनुभवों के आधार पर जो है जनसंख्या मॉडल को दिया गया, यानी जननांकी संक्रमण मॉडल को दिया गया। विकल्प आपके पास है उत्तर पश्चिमी यूरोप, अफ्रीका, दक्षिण अमेरिका, एशिया है। तो राइट आंसर आपका उत्तर पश्चिमी यूरोप हो जाएगा। उसके बाद देखिए जनसंख्या का कायिक घनत्व है, तो इसमें दिया गया विकल्प कुल जनसंख्या बटे कुल कृषि भूमि, ग्रामीण जनसंख्या बटे कुल कृषि भूमि, ए और बी दोनों, और डी है, इनमें से कोई नहीं। तो इसमें देखिए जो कायिक घनत्व होता है जनसंख्या का, वो होता है कुल जनसंख्या बटे कुल कृषि भूमि, यानी किसी क्षेत्र की कुल जनसंख्या और कुल कृषि भूमि का अनुपात वहाँ का फिजियोलॉजिकल डेंसिटी या कायिक घनत्व कहलाता है। ठीक, क्लियर हुआ इतना? इसके बाद देखिए दिया है कि किसी देश में आयु लिंग पिरामिड का आधार विस्तृत और शिखर संकीर्ण होता है, तो ये किस क्षेत्रों या किस देश का एग्जाम्पल है? विकसित देश है, विकासशील है, अल्प विकसित है, इनमें से कोई नहीं। तो ये देखिए आपका विकासशील देशों में ये देखने को मिलता है जो आयु लिंग पिरामिड है। इसको हमने देखिए आपको अलग से कराया नहीं है, लेकिन इसका पीडीएफ आपको ग्रुप में मिल जाएगा। ठीक, अलग अलग देशों के अलग अलग पिरामिड होते हैं, तीन प्रकार के पिरामिडों को बताया गया है। तो आधार जो है विस्तृत है और शीर्ष जो है संकीर्ण है, तो लगातार यानी कि ग्रोथ रेट यहाँ पे पॉपुलेशन की हो रही है। तो ये आपका जो है विकासशील देशों के को प्रदर्शित करता है यह पिरामिड। ठीक, आगे देखिए कोहार्ट किससे संबंधित है? विशिष्ट सामान्य विशेषता है द्वारा एकीकृत जनसंख्या समूह, मृत्यु दर या जन्म दर का अंतर, उत्पादक आयु समय में आश्रितों की संख्या की माप, या इनमें से कोई नहीं। तो कोहर्ट जो कहा जाता है ये विशिष्ट सर्वमान्य विशेषता द्वारा एकीकृत जनसंख्या समूह को कोहोर्ट कहा जाता है। और ये बहुत बार आपसे प्रश्न पूछा गया, डायरेक्ट आपका कई बार मैच कराने वाले में इस तरह के प्रश्न दे देता है। ठीक, अगला देखिए कौन अंतर्राष्ट्रीय प्रवास के लिए एक प्रवासी कारक है? आंतरिक संघर्ष, अत्यधिक स्वतंत्रता, विदेश से अधिक पारिश्रमिक या अत्यधिक सुरक्षा। तो इसमें जो अंतर्राष्ट्रीय प्रवास के लिए प्रमुख कारक में से एक है, जो प्रमुख कारक है उसमें आपका जो है विदेश से अधिक पारिश्रमिक का मिलना। पारिश्रमिक का मतलब कि जैसे आप या आपके यहाँ के आसपास के लोग आप अक्सर सुनते हैं कोई सऊदी गया, कोई अरब गया है, सऊदी अरब गया, कोई यमन गया, कोई कुवैत गया, कोई ओमान गया है। तो किस लिए जाते हैं? क्योंकि वहाँ पे जो पारिश्रमिक है, जो मजदूरी है, ठीक, वो क्या है वहाँ पे ज़्यादा होती है अपेक्षाकृत यहाँ से। उसके बाद देखिए जनसंख्या प्रवास प्रवाह किसके द्वारा निर्धारित होता है? राजनीतिक निर्णय के द्वारा, पुश पुल कारक के द्वारा, ऐतिहासिक घटना या धार्मिक कारकों के द्वारा। तो इसमें जो राइट है ये आपका पुश और पुल थ्योरी है, जो ली का है मॉडल, ठीक, पुश पुल फैक्टर, ये जनसंख्या प्रवास प्रवाह के <clears throat> को निर्धारित करते हैं। ठीक, push and pull theory ली का है। अनुकूलतम जनसंख्या सिद्धांत से कौन संबंधित नहीं है? डाल्टन है, रॉबिन्सन है, केनन है, क्लार्क है। तो इसमें देखिए राइट आंसर क्लार्क हो जाएगा। एडविन केनन इसके प्रवर्तक माने जाते हैं। डाल्टन और रॉबिन्सन भी इसके सिद्धांत के विकास में प्रमुख योगदान दिए हैं इन्होंने भी। नेक्स्ट देखिए इसमें दिया है कि उच्च जन्म दर और निम्न मृत्यु दर किस अवस्था में देखा जाता है। देखिए जनसंख्या संक्रमण की अवस्थाओं की बात किया है और किस अवस्था में जो है उच्च जन्म दर होता है, निम्न मृत्यु दर होता है। प्रथम में देखिए क्या होता है, प्रथम में आपका सब कुछ हाई होता है, जो बर्थ रेट है ये भी आपका हाई रहेगा, डेथ रेट है ये भी आपका हाई रहेगा। दूसरे फेज में क्या होता है, बर्थ रेट हाई रहेगा लेकिन डेथ रेट में थोड़ी गिरावट हो जाएगी। और तीसरे फेज में क्या होता है, दोनों में गिरावट होती है। ठीक, चौथे फेज में क्या होता है कि दोनों न्यूनतम स्थिति में आ जाते हैं।
ठीक, तो ये उच्च जन्म दर और निम्न मृत्यु दर आपका दूसरे फेज की स्थिति को बताता है, यानी द्वितीय अवस्था का ये परिचायक है। अगला देखिए दिया है कि जननांकीय अपरदन या जातीय संहार की अवस्था क्या है। जननांकीय अपरदन की अवस्था किसे कहा जाता है, या जिसमें ऋणात्मक अवस्था आप कह सकते हैं जनसंख्या की, जिसमें जनसंख्या में कमी हो। ठीक, प्रथम, तृतीय, पांचवी या चतुर्थ। तो जातीय संहार या जननांकीय अपरदन की अवस्था किसे कहा जाता है? जो पांचवी अवस्था है उसे जननांकीय अपरदन की अवस्था कहा जाता है, क्योंकि इसमें जनसंख्या की जो वृद्धि दर होती है वो क्या होती है, ऋणात्मक हो जाती है। ठीक, अगला प्रश्न देखिए, पृथ्वी पर चार बृहद जनसंख्या समूह पाए जाते हैं। अब इन जनसंख्या समूह में आपको देखना है कौन से चार बड़े जनसंख्या समूह, ये देखिए कई बार आपसे पूछा गया है। तो इसमें देखिए आपका है दक्षिण एशिया है, पूर्वी एशिया, यूरोप है, पूर्वी एंग्लो अमेरिका है, चीन है, अफ्रीका है। तो देखिए सबसे नंबर वन पे जो बृहद जनसंख्या समूह में है वो दक्षिण एशिया, सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन यही है। फिर उसके बाद पूर्वी एशिया में, फिर यूरोप में है और फिर पूर्वी एंग्लो अमेरिका में है। तो इसमें देखिए आपका चारों यही हैं जो बृहद जनसंख्या समूह है पृथ्वी पर। ठीक, चीन और अफ्रीका नहीं है। तो एक, दो, तीन और चार यहाँ पे आपके राइट हो जाएंगे। अगला देखिए, जापान की अधिकांश जनसंख्या किन अक्षांशों के मध्य पाई जाती है? ठीक, तो जापान की अधिकांश जनसंख्या किन अक्षांशों के मध्य पाई जाती है? तीस से पैंतीस दक्षिणी अक्षांश है, तैंतीस से सैंतीस उत्तरी अक्षांश, चालीस से पैंतालीस उत्तरी अक्षांश या बीस से तीस उत्तरी अक्षांश। अक्षांश। राइट आंसर इसमें आपका हो जाएगा तीस, तैंतीस से सैंतीस डिग्री उत्तरी अक्षांश जो है ये जापान में जो मैक्सिमम पॉपुलेशन वाले क्षेत्र है उसी को ये प्रदर्शित करता है। ठीक, विश्व का सर्वाधिक जनघनत्व वाला महाद्वीप कौन सा है? यूरोप है, उत्तरी अमेरिका है, एशिया, अफ्रीका है। तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? एशिया जो महाद्वीप है ये सर्वाधिक जनघनत्व वाला महाद्वीप है। ठीक, इसके बाद देखिए 50 डिग्री उत्तरी अक्षांश के सहारे ग्रेट ग्रेट ब्रिटेन से लेकर डोनेट्स बेसिन तक जो जनसंख्या फैली हुई है उसे क्या बोला जाता है, या यह जनसंख्या कहाँ देखी जाती है? यूरोप की जनसंख्या ध्रुव कही जाती है, जनसंख्या अमेरिका का जनसंख्या अक्ष है, या दोनों का, इनमें से कोई नहीं। तो देखिए जो 50 डिग्री उत्तरी अक्षांश के सहारे ग्रेट ब्रिटेन से डोनेट बेसिन तक जो जनसंख्या फैली हुई है उसे यूरोप की जनसंख्या ध्रुव भी कहा जाता है, या 50 डिग्री को यूरोप की जनसंख्या ध्रुव भी आप कह सकते हैं। अगला देखिए, यूएसए और कनाडा की पचासी परसेंट जो पॉपुलेशन है ये किस देशांतर के पूर्वी भाग में पाई जाती है? तो यूएसए और कनाडा की जो 85 परसेंट पॉपुलेशन है ये आपका जो है पचास डिग्री पूर्वी देशांतर, सौ डिग्री पश्चिमी देशांतर या अस्सी डिग्री पूर्वी देशांतर या इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर ये सौ डिग्री पश्चिमी देशांतर के पूर्वी भाग में जो है यूएसए और कनाडा की 85 परसेंट पॉपुलेशन पाई जाती है। अगला देखिए, यूरोप का सर्वाधिक जनघनत्व कहाँ पे देखा जाता है? पश्चिमी यूरोप में, दक्षिणी यूरोप में, उत्तरी यूरोप में या पूर्वी यूरोप में? तो यूरोप का जो सर्वाधिक जनघनत्व वाला जो क्षेत्र है वो आपका पश्चिमी यूरोप है। और किस महाद्वीप में जनसंख्या वृद्धि दर सर्वाधिक है? देखिए, जब आपसे पूछे कि जनसंख्या घनत्व सर्वाधिक है तो एशिया में है, लेकिन सबसे ज़्यादा जो जनसंख्या वृद्धि दर है वो कहाँ पे है? एशिया, अफ्रीका, अमेरिका, यूरोप, किसमें है? अफ्रीका में है। और जानते हैं नाइजीरिया जो है ये पिछली बार जो है मैक्सिमम ग्रोथ रेट दर्ज करने वाला जो है देश था, जहाँ पे जनसंख्या वृद्धि सर्वाधिक रही थी। ठीक, और नया डाटा जो आप लोगों को प्रोवाइड कराया जा चुका है तो उसको आप वहाँ से देख लीजिएगा। अट्ठाईस नंबर देखिए, चीन एशिया का सर्वाधिक घनी आबादी का देश है, यानी कि सबसे घना बसा, यानी जनघनत्व यहाँ पे मैक्सिमम है। दूसरा कथन है कि लाल बेसिन सर्वाधिक आबाद वाला चीन का क्षेत्र, आबाद यानी कि बसा हुआ, ठीक, सर्वाधिक घना बसा हुआ जो क्षेत्र है ये रेड बेसिन है। उसके बाद है संघाई चीन का सबसे बड़ा नगरीय समूह है, तो ये आपका सही है, ये भी सही है। लेकिन चीन एशिया का सर्वाधिक घनी आबादी का देश, आबादी का देश का मतलब घना बसा, घना बसा यानी कि जनघनत्व। तो चीन का जनघनत्व एशिया में सबसे ज़्यादा नहीं है, उससे ज़्यादा तो सबसे ज़्यादा आपका सिंगापुर में आ जाता है। तो इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा दो और तीन यहाँ पे सही है, ये आपका रॉन्ग है। ठीक, अगला देखिए, ग्रामीण जनसंख्या घनत्व सर्वाधिक कहाँ पे पाया जाता है? तो ग्रामीण जनसंख्या घनत्व सर्वाधिक कहाँ पाया जाएगा? पूर्वी उत्तरी अमेरिका में या उत्तर पूर्वी यूरोप में, दक्षिणी रूस में या दक्षिण पूर्वी एशिया में। ठीक, अब देखिए इसमें अलग अलग महाद्वीपों का एरिया दे दिया गया, उसमें पूछा है कि किस एरिया में ग्रामीण जो जनसंख्या जनघनत्व है वो सर्वाधिक देखा जाएगा। इसमें जो आपका राइट आंसर हो जाएगा ये है दक्षिण पूर्वी एशिया का जो क्षेत्र है, यहाँ पे ग्रामीण जो पॉपुलेशन है इसका घनत्व मैक्सिमम होता है। ठीक, और लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का कि नील नदी की घाटी और जावा द्वीप पर सर्वाधिक जनघनत्व होने के क्या कारण रहे थे? सघन कृषि था, औद्योगिकरण था, नगरीकरण था, इनमें से सभी थे। ठीक, तो नील नदी की घाटी और जावा द्वीप पर सर्वाधिक जनघनत्व का कारण था यहाँ की सघन कृषि।
और इसी वजह से यहाँ पे मैक्सिमम पॉपुलेशन पाई गई, ठीक। तो इसमें आपका जो टोटल था ये तीस प्रश्नों को हम लोगों ने देख लिया है जो पॉपुलेशन ज्योग्राफी से था। और यहाँ पे देखिए यदि आप UPHESC यानी असिस्टेंट प्रोफेसर की टेस्ट ज्वाइन करना चाहते हैं, इसमें देखिए हम लोगों ने अभी आपका टॉपिक वाइज भी टेस्ट चल रहा है, यूनिट वाइज भी टेस्ट चल रहा है, अभी कंबाइंड टेस्ट की शुरुआत नहीं हुई है। यदि आप अभी जुड़ते हैं तो आपको टॉपिक वाइज भी मिल जाएगा, यूनिट वाइज भी मिल जाएगा और कंबाइंड टेस्ट भी आगे जब चालू किया जाएगा तो वो भी आपको यहाँ पे उपलब्ध करा दिया जाएगा, ठीक। और उसके लिए अलग जो ग्रुप दो चल रहे हैं और टेलीग्राम पे भी आपका टेस्ट हो रहा है, तो इस नंबर पे आप व्हाट्सएप करके कंप्लीट जानकारी ले सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही, उम्मीद है ये टोटल वीडियो आपको पसंद आया है, तो अपने मित्रों तक ज़रूर शेयर करें। और इस चैनल पे यदि आप पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए, क्योंकि अब आपको शाम को डेली भूगोल से संबंधित अलग-अलग यूनिट से कम से कम 25 से 30 प्रश्नों को यहाँ पे डेली डेली सॉल्व कराया जाएगा। इससे आपका क्या है कि पूरा यूनिट धीरे-धीरे कंप्लीट हो जाएगा, ठीक, उसका रिवीजन भी हो जाएगा। तो यहाँ पे इतना ही, thanks for watching.